C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। सफ़ा नंबर बत्तीस, Sabaq-6 Hamare Khel.
पढ़ाई के साथ खेल भी ज़रूरी है। खेल से सेहत ठीक रहती है और तफरीह भी हो जाती है। वक्त के साथ-साथ खेल भी बदलते रहते हैं। शुरू-शुरू में इंसान जंगलों में रहता था। उसकी गुजर बसर जंगली फलों पर और जानवरों के शिकार पर थी। उस जमाने में वो तीर से जानवरों का शिकार करता था। तीर उसका हथियार था और तीरंदाजी उसका खेल भी। जैसे-जैसे इंसान की जिंदगी में तब्दीलियां आती गईं, खेल भी बदलते गए। हमारे यहाँ पहले कुश्ती, कबड्डी और गिल्ली डंडा जैसे खेलों का रिवाज बहुत था। कुश्ती के मुकाबले होते, एक पहलवान दूसरे पहलवान को पछाड़ने की कोशिश करता। कबड्डी और गिल्ली डंडे में दो टीमों के दरमियान मुकाबला होता। ये खेल हमारे मुल्क में आज भी खेले जाते हैं। दूसरे मुल्कों से हमारे ताल्लुकात बढ़े तो वहाँ के बहुत से खेल हमारे यहाँ भी खेले जाने लगे।
सफ़ा नंबर तैंतीस।
उनमें से बाज़ बहुत मकबूल हैं, जैसे हॉकी, फुटबॉल, वॉलीबॉल और क्रिकेट वगैरह। हॉकी में तो लगभग तीस साल तक कोई मुल्क हमसे नहीं जीत सका और आज भी हमारी हॉकी टीम दुनिया की मशहूर टीमों में से एक है। क्रिकेट में भी हमने बहुत नाम पैदा किया है। हमारी टीम ने उन्नीस सौ तिरासी में क्रिकेट का आलमी कप जीता है। खेलों की अहमियत अब और भी बढ़ गई है, क्योंकि इनके जरिए दुनिया के दूसरे मुल्कों के साथ मेल-जोल और भाईचारा पैदा करने में मदद मिलती है।
एक, लफ्ज़ और मानी।
सेहत,
तंदुरुस्ती, सैर,
तफरीह, गुजर बसर,
ज़िंदगी गुजारना,
तीरंदाजी,
तीर चलाना,
रिवाज, ताल्लुकात,
चलन, ताल्लुक़ की जमा मेल जोल,
मकबूल,
जिसे सब पसंद करें,
नाम पैदा करना,
शोहरत हासिल करना,
भाईचारा,
दोस्ती, मेल जोल,
आलमी।
दुनिया भर का, तमाम दुनिया से मुताल्लिक़। सफ़ा नंबर चौंतीस। दो, सोचिए, बताइए और लिखिए।
अलिफ, पढ़ाई के साथ खेल क्यों ज़रूरी है?
बे, शुरू में इंसान कहाँ रहता था?
जीम, पहले जमाने में इंसान की गुजर बसर कैसे होती थी?
दाल, शुरू शुरू में इंसान को किस खेल का शौक था?
हे, हिंदुस्तान में दूसरे मुल्कों से आने वाले खेलों के नाम लिखिए।
वाओ, खेलों की अहमियत अब पहले से ज़्यादा है। क्यों? तीन, जुमलों को सही लफ्जों से पूरा कीजिए।
अलिफ, शुरू शुरू में खाली जगह जंगलों में रहता था।
हैवान या इंसान,
बे, तीर उसका खाली जगह था और तीरंदाजी उसका खेल भी।
हथियार या ढाल,
जीम, कबड्डी और गिल्ली डंडे में खाली जगह के दरमियान मुकाबला होता।
चार टीमों या दो टीमों,
दाल, हमारी खाली जगह टीम दुनिया की मशहूर टीमों में से एक है।
हॉकी या फुटबॉल।
हे, हमारी टीम ने खाली जगह में क्रिकेट का आलमी कप जीता है।
2001 या उन्नीस सौ तिरासी। चार, अलिफ और बे कॉलम के सही हिस्सों को मिलाकर जुमले बनाइए और उन्हें दी हुई खाली जगह में लिखिए।
अलिफ, खेल से सेहत ठीक रहती है।
बे, जैसे हॉकी, फुटबॉल, वॉलीबॉल और क्रिकेट वगैरह।
दूसरे मुल्कों से हमारे ताल्लुकात बढ़े।
खेल भी बदलते गए
उनमें से बाज़ खेल बहुत मकबूल हैं।
और तफरी भी हो जाती है।
जैसे जैसे इंसान की ज़िंदगी में तब्दीलियाँ आती गईं,
तो वहाँ के बहुत से खेल हमारे यहाँ खेले जाने लगे। सफ़ा नंबर पैंतीस। पाँच, इन लफ्ज़ों से जुमले बनाइए।
शौकीन, शिकार, रिवाज, मकबूल, खेल, जीत।
छः, सुनिए, समझिए और लिखिए।
लफ्ज़ ख़याल वाहिद है। इसके आखिर में अलीफ ते लगाने से इसकी जमा ख़यालात बन जाती है। इसी तरह दिए हुए लफ्ज़ों को भी वाहिद से जमा में तब्दील करके लिखिए। तफरी, ताल्लुक़, मकाम, सवाल, हाल, जवाब।
सात, दी हुई तस्वीरों पर दो दो जुमले लिखिए।
यहाँ वॉलीबॉल खेलते हुए कुछ खिलाड़ियों की तस्वीर दी गई है।
सफ़ा नंबर छत्तीस।
यहाँ दो खिलाड़ियों को हॉकी खेलते दिखाया गया है।
यहाँ क्रिकेट का खेल दिखाया गया है।
यहाँ दो खिलाड़ियों को फुटबॉल खेलते हुए दिखाया गया है।
यहाँ तीरंदाजी करते हुए दिखाया गया है। सफ़ा नंबर सैंतीस। आठ। दिए हुए लफ्ज़ों के हर गिरोह से गैर मुतालिक लफ्ज़ की पहचान कीजिए।
अलिफ, ऊँट, कबूतर, शेर, चीता, हाथी।
बे, दिवाली, होली, ईद, क्रिसमस, मंगल।
जीम, अमरूद, अंगूर, बैगन, सेब, आम।
दाल, मूली, गाजर, आलू, लौकी, अनार।
हे, हाथी, तोता, बुलबुल, कौवा, फाख्ता।
वाव, इतवार, पीर, मंगल, बुध, मई।
जे, आँख, कान, नाक, जायका, दांत।
हे, हॉकी, बल्ला, फुटबॉल, गिल्ली, फूल। नौ। यहाँ जुमलों में अल्फाज की जगह तस्वीरें दी गई हैं। इन तस्वीरों को देखकर जुमले को दोबारा खाली जगह में लिखिए।
अलिफ, तुम्हारा खर्च तो आमदनी से ज़्यादा है। इस जुमले में आमदनी लफ्ज में आम की तस्वीर दी गई है और दनी लिखा गया है।
सफ़ा नंबर अड़तीस। बे। इस तालाब से ज़रा आगे एक चश्मा है। इस जुमले में लफ्ज़ तालाब के लिए ताले की तस्वीर दी गई है और बे लिखा गया है और लफ्ज़ चश्मे के लिए चश्मे की तस्वीर दी गई है।
जीम, मेज पर पान रखा है। इस जुमले में लफ्ज पर के लिए पर की तस्वीर दी गई है और लफ्ज पान के लिए पान की तस्वीर दी गई है।
दाल। स्कूल जाने से पहले मुझे पहाड़े याद करने हैं। इस जुमले में लफ्ज़ पहाड़े के लिए पहाड़ की तस्वीर दी गई है और बड़ी ये लिखा गया है।
हे, हमने बेकार ही जहमत की। इस जुमले में लफ्ज बेकार के लिए बे लिखा गया है और कार की जगह कार की तस्वीर दी गई है।
दस। Sabaq में जिन खेलों का ज़िक्र हुआ है, उनके नाम लिखिए। सफ़ा नंबर उनतालीस।
ग्यारह, बुलंद आवाज से पढ़िए और खुशखत लिखिए।
शौकीन,
तीरंदाजी,
रिवाज,
कुश्ती,
मकबूल,
आलमी।
पछाड़ना।
इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ। अभी आप सुन रहे थे Sabaq-6 Hamare Khel। समय रिकॉर्डिस्ट बटीलैंग लिंगदोह, समय फनकार परवेज गौहर और शिमाइला परवेज। एडिटिंग हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी। पेश करदा C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.